गठिया, arthritis कैसे ठीक होगा? क्या गठिया वाकई में ठीक हो सकता है? हाँ, पिलकुल ठीक हो सकता है. गठिया में है क्या? जितने भी joints होते हैं में खून का दोरा कम हो जाता है, वात बढ़ जाती है, इससे जोडों में दर्द रहने लग जाता है. जोडों में रूकिवी ये व यानि वायू निकल जाए, तो वापस जोडों में खून का दोरा सही हो जाता है, जिससे जोडों का दर्द, सूजन, सब खतम हो जाती है. मतलब गठिया की बिमारी ठीक हो जाती है. इतनी सिंपल सी बात है, लेकिन इस बिमारी का ऐसा हुआ बना रखा है, कि ये बिमारी मरत दम तक रहती है, आदमी के साथ ही जाती है, जब केसा बिलकुल भी नहीं है, आयरवेद की तो अभी हम बात ही नहीं कर रहे हैं, हमारे घर में ही रसोई में ऐसी ऐसी चीजें रखी हुई हैं, जो गठिया की बिमारी को जड़ से उखाड फैकती हैं, लेकिन हम को इनका पता ही तक जो कुछ भी बताने जा रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनिये, और as it is follow कर लीजे, आपकी गठिया की बिमारी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, नमस्से, मैं हूँ से चिंगोयल और आपका स्वागत करता हूँ, एकुंजी चैनल पर, अब ये होगा कैसे, देखिए हमारे जो जॉइंट्स होते हैं, उनकी सबसे बड़ी खास बाती होती है, कि हम अपने जॉइंट्स को मूव करते रहें, चलाते रहें, तो उनमें कभी कोई समस्या नहीं आती, समस्या कब आती है, जब हम उनको काम में लेना काम कर देते हैं, या बंद कर देते हैं, तो एक तो अभी अभी गठिया शुरूरु हुआ है वो भी और जिनको पूराना है वो भी, सब लोग आगे बताए जाने वाले घरेलो नुसकों के साथ ये काम जरूर करें, अब कई लोगों को गठिया बहुत पूराना हो जाता है और बहुत बढ़ जाता है, ऐसे में क्या होता है? गठ आपको क्या करना है? नुस्खे के लिए लेना है. एपल साइडर विनेगर यानि सेब का सिर्का वो गठिया के रोगियों के लिए बेहदीर आमद होता है गठिया क्यों होता है जब हमारे शरीर में यूरिक एसेड की मातरा बढ़ जाती है तो गठिया की समस्य होती है और apple cider vinegar आपके शरीर में बढ़े होए यूरिक एसेड की मातरा को कम कर देता है इससे आपको गठिया में बेहदी रात मिलती है बहुत ज़्यादा फैदा मिलता है ये लेना किस तरीके से है आपको बिल्कुल साधरन तरीका है इसका आपको एक गिलास हलका गरम पानी लेना है पानी आपको ना तो ठंडा लेना है और ना ही बहुत ज़्यादा गरम लेना है पीने लायक हलका गरम पानी होना चाहिए बस इतना काफी है इस एक गिलास पानी के या आपको daily सुबह खाली पेट इस तरीके से हलके गरम पानी में mix करके पीना है चाय वगहरा पीते हैं वो कुछ पीना पीएं आप इसे fresh होने के बाद में, brush करने के बाद में खाली पेट ले लें लेकिन इसको पीते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जब भी आप पानी के अंदर एपल, साइडर, विनेगर मिक्स कर लेंगे तो आप इसे ऐसे ही उठा कर ना पीएं क्योंकि एपल, साइडर, विनेगर जो है यह आपके दांतों के लिए हानी का रख होता है जो दांतों की सफेद परत होती है उसको यह पीला कर देता है इसलिए आपको इसको पीते समय सावधा नी रखनी है बनाना इसी तरीके से है लेकिन इसको स्ट्रॉ से पीना है बाजार में आपको स्ट्रॉ मिल जाएंगी उसके सायता से आपको इसे पीना है इसके बाद में दूसरी चीज मैं आपको यहां पर बता रहा हूं कि जो लेसुन होता है ये भी गटिया के मरीज के लिए बेहदी फायदे मन होता है गटिया की बिमारी सर्दियों में तो आपको परिशान करती है लेकिन गर्मियों में भी ये बहुत ज़दा परेशान करती है तो आपको क्या करना है? लैसुन की कलियां ले लेनी है अब भी जैसे गर्मियों का मसम है तो रोजान आप लैसुन की एक कलिय का इस्तेमाल करें छिलका निकाल कर काम मिलें तो आप क्या करेंगे? क्या करेंगे, रोजाना एक कली पानी के साथ में, जैसे टेबलेट खाते हैं, उस तरीके से खाकर आप ओपर से एक गिलास हलका गरम पानी पी सकते हो, जिनको बहुत ज़्धा तक्लीफ है, वो दुनों टाइम एक एक कली ले सकते हैं, और जिनको कम है, वो رोजाना एक कली का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फलके गरम पानी के साथ में ही आपको इसका सेवन करना है, इसके बाद में दूसरी चीज आप अद्रक ले लें, अद्रक का इस्तेमाल आप ज्यादा से ज्यादा करें, सबजी बनाने में करें, दाल वगरा में डालें, अद्रक की चाय पिएं, अद्रक जो होती है, वो आपको बहुत सारे फायदे देती है, ऐसा नहीं है कि आप गर्मियों में अद्रक का इस्सेमाल नहीं कर सकते हैं, नहीं, ये आपके पेट लिए बेतरीन होती है, पेट में जो गर्मी होती है, उसको ये दबाती है, उसको ये खतम करती है, ये शरीर मे बिगडी हुई वायू को बैलेंस करती है, जिससे गठिया में जबरदस फायदा मिलता है, इसलिए अधरक का सेवन जरूर करें, इसके बाद में हमारे पास अगली चीज़े यहां पर दाल चीनी, इंगलिश में इसको सेनेमन भी कहते हैं, ये घर में मसालों में काम आती है, आ हाथ में जिनको गठिया के दर्द के कारण जोड में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पकड़ जाते हैं, तो आप सरसों का तेल ले लें, आप चाहें तो इसमें कुछ लैसुन की कलियां डाल कर पका सकते हैं, लेकिन नहीं पकाना चाहते हैं अभी गर्मियों में, तो ज़्यादा समय तक की बिमारी रहती है, तो हाथ भी थोड़े से टेडे मेडे हो जाते हैं, तो आप ये जो एकसरसाइज आपको बता रहा हूं, साथ में उसको भी करना, आप तेल की मसाज डेली करें, दिन में एक बार कर लें, रात को करें सोने से पहले, और जब भी आपक तरीके से एकसरसाइज जरूर करें, मुठी को खोलें, फिर आप बंद करें, इस तरीके से करें, आपको थोड़ा सा हाथ को टाइट करना होगा, जिससे की अच्छे से खिचाओ बने, इससे क्या है, आपके जो हाथ पैर हैं, इनमें ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता र पाउडर है, आप उसको भी पानी में डाल कर पी सकते हो, दो चुटकी हलके गरम पानी में डाल कर पी लें, तो कभी आपने जैसे लेसुन ले लिया, कभी आपने दालचिनी पाउडर ले लिया, बदल बदल कर इस तरीके से इन चीजों को लें, सारी चीजों का सेवन एक द और जोडों का दर्द दूर करने के लिए बेहदी रामबान गरेले नुस्खा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिए आप से अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी